भोजपुर जीले में भाई दूज को लेकर सुबसे हैं ग्रामी नवस्तरी छेत्र इलाकों में चहल पहल देखी गई रक्षा बंदन के तर्च पर ही भाई दूज का पर्वी भाई बहन के रिस्तो की डोर को एक दागय में बांधने वाला पर्व है भाई दूज का पर्व भाई बहन के स्ने त्याग और समर्पन का परतीक इस दिन भाई बहन अपने प्यार भरे रिस्तो को और प्रगाड करते हैं इस दिन बहने अपने भाई की लंबी उम्र और उनकी समर्दी की कामना करती हैं बाई दूज जिसे भवीज, भाई टीका और भाई फोटा नाम से भी जाना जाता है एक विश्यस्तिवार है जिसे भारत में भाई और बहन के बीच बंधन मानने के लिए मनाया जाता है कार्तिक के हिंदु महीने में सुकल पक्ष के दूसरे चंदर दिवस के रूप में मनाया जाता है भाई दूज रक्षा बंदन के समान है जब एक भाई और एक बहन एक दूसरे के लिए प्राथना करते हैं लंबे जीवन और उपहारों का आदान प्रदान करते हैं भाई दूज एक ऐसा तेवहार है जो भाई और बहन बीच के बंदन का चस्न मनाता है इस तेवहार को बावीज, भाई फोटा, भाई टीका के नाम से भी जाना जाता है या दिवाली के दो दिन बार मनाया जाता है इस दिन भाई बहन कोपल मनाते हैं और एक साथ उपवास का अनंद लेते हैं और भाई इस दूज दिवहार के साथ पंच दिवसीर दिपावली उत्सो समाप्त हो जाता है भाईया दूज कार्दिक महीने की दूतियती थी सुकल पक्ष को मनाया जाता है ऐसी धार्मिक मानेता है कि इस दिन बहन यमुना ने अपने भाई यम से वर मांगा था कि जो भाई इस दिन पवित्र नदी में असनान करने के बाद अपनी बहन के घर भोजन करेगा उसको मृत्यू का भाई नहीं रहेगा बगवान सुरीदेव की पत्नी का नाम चाया था यमराज और यमुना उनके पुत्र और पुत्री थे यमुना हमेसा अपने भाई यमराज को अपने घर पर भोजन के लिए आमंत्रित करती थी लेकिन बेसता का हवाला देते हुए बसक्राइब करते हुए बसक्राइब करते हुए